नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है संजना फ्रॉम Pretty Curls और आज का वीडियो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है क्योंकि आज आपका मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो मैं आपके लिए लाई हूँ, जो है curlvana products review. ये वीडियो एकदम ही स्पॉन्सर्ड नहीं है और मेरा ब्रूटली ऑनेस्ट रिव्यू मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रहा था कि Curlvana products का रिव्यू ज़रूर कीजिए, तो फाइनली मैं वो वीडियो लेके आ गई हूँ। तो without a further ado let's get started. Curlvana products को लेके बहुत लोगों का अलग अलग ओपिनियन है, क्या ये स्कैम है या नहीं है, कैसे काम करता है प्रोडक्ट्स, ये प्रोडक्ट्स अच्छे हैं या नहीं है, किसके लिए अच्छे हैं और क्यों नहीं अच्छे हैं, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगी। सबसे पहले मैं आपको उनका पैकेजिंग दिखाती हूँ। यह सारे प्रोडक्ट्स Curlvana के कर्ल केयर रेंज में, इनके सारे प्रोडक्ट्स में कुछ कुछ कॉमन चीज़ें हैं जो मैं पहले आपको बता दूंगी, ताकि हर एक प्रोडक्ट के बारे में बताते वक्त मुझे बार बार वो दोहराना ना पड़े। तो आप देख सकते हैं कि इसका पैकेजिंग बहुत ही अट्रैक्टिव है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। Very very good work Curlvana। काफ़ी ट्रैवल फ्रेंडली पैकेजिंग है, आप देख सकते हो। यहाँ पे एक टेप लगा लो और बस you are good to go, या फिर नहीं भी लगाओगे तब भी चलेगा, ये लीक भी नहीं करता। काफ़ी अच्छा पैकेजिंग है और बहुत अट्रैक्टिव है, मुझे काफ़ी पसंद आया था। Curlvana के प्रोडक्ट्स के कलर नॉर्मल जो भी मार्केट में अवेलेबल है वैसा नहीं है। नॉर्मली हम मार्केट में जो भी प्रोडक्ट्स देखते हैं वो नॉर्मली क्रीमी वाइट टेक्सचर का होता है, पर Curlvana के प्रोडक्ट्स का कलर ब्राउनिश है, सिर्फ उसका जेल छोड़ के बाकी सब प्रोडक्ट्स ब्राउनिश है। और ये कलर क्यों आता है? क्योंकि इसमें castor seed oil and coffee oil है। तो हम वाइट कलर देख देख के बहुत ही हैबिचुएटेड है, इसीलिए शायद हमको लगेगा कि ये उतना अच्छा नहीं होगा या हम थोड़ा सा डीप डाउन फील करेंगे कि नहीं, हमें यूज़ नहीं करना चाहिए, पर ऐसा नहीं है, ये काफ़ी नॉर्मल है। सेकेंड पॉइंट is price. इनके प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छा डिस्काउंटेड प्राइस में मिलते हैं, प्लस अफोर्डेबल भी है। ये आपको 299 में ईच एंड एवरी प्रोडक्ट मिलेगा, उस पर भी आप डिस्काउंट लगा के आपको अराउंड 260 270 रुपीज़ में मिल सकता है। मेरा भी एक डिस्काउंट कोड है, मैं आपको मेंशन कर दूंगी, या फिर आप अमेजॉन नायका से भी खरीद सकते हैं, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। Curlvana ने उसके सारे प्रोडक्ट्स में फ्रेगरेंस फ्री लिख के रखा है, पर इसमें आपको फ्रेगरेंस मिलेगा। थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग अजीब सा एक स्मेल है इसके सारे प्रोडक्ट्स में, पर एक अच्छी बात है कि स्ट्रॉन्ग टू मीडियम सा स्मेल होने के बावजूद भी ये लिंगर ऑन नहीं करता, तो आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं होगा। Curlvana के हर एक प्रोडक्ट में कंसिस्टेंसी काफ़ी ज़्यादा है, पर ये बिल्कुल भी आपके बालों को वे डाउन नहीं करता, काफ़ी लाइट वेट है। पहले आप जब हाथ में लेंगे, फील करेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा कंसिस्टेंसी में है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा बाद में, क्योंकि काफ़ी लाइट वेट है और आपका अगर wavy fine hair, thin hair है तो भी आपके लिए बहुत ही अप्रोप्रिएट है। इनका पूरा का पूरा प्रोडक्ट रेंज ग्लिसरीन फ्री है, पर ये एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक है। ग्लिसरीन है एक ह्यूमेक्टेंट जो हवा से मॉइस्चर या फिर वाटर लेके आपके बालों के अंदर ले आता है, बाल बहुत स्वेल हो जाता है और फ्रिजी लगने लग जाता है। पर ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, ये मैंने क्यों कहा, ग्लिसरीन ऑलरेडी है, ऐसे प्रोडक्ट भी ह्यूमिड एरियाज़ में जहाँ पे मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है एयर में, वहाँ पे भी बहुत अच्छा काम करता है। तो ये पूरा का पूरा फॉर्मुलेशन पे डिपेंड करता है, ना कि ग्लिसरीन पे। तो ह्यूमिड एरिया के लिए ये प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे हैं, स्पेशली मैं बोलूँगी येस ह्यूमिड एरिया के लिए इसके स्टाइलर्स काफ़ी काफ़ी अच्छे हैं। तो चलिए अब हर एक प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं। सबसे पहले कर्लवाना का फोर्टिफाइंग कर्ल क्लींस, ये शैम्पू है। यहाँ पे लिखा है कि ये फ्रीक्वेंट वॉश माइल्ड शैम्पू है, पर मैं कहूँगी कि ये बिल्कुल भी फ्रीक्वेंट वॉश माइल्ड शैम्पू नहीं है, ये मीडियम टू स्ट्रेंथ शैम्पू है और ये आपके बालों को काफ़ी अच्छे से ड्राइड आउट कर सकता है। आपके बाल स्क्वीकी क्लीन जैसे हो जाएगा ये यूज़ करने के बाद। तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है ये प्रोडक्ट, क्योंकि मुझे स्क्वीकी क्लीन स्कैल्प एकदम ही पसंद नहीं है। मैं कहूँगी कि अगर आपके पास ये प्रोडक्ट है या फिर आप ख़रीदना चाहती हैं तो मैं आपको बताऊँगी कि आप एक बार ही वीक में इसे यूज़ कीजिए। ये क्लैरिफाइंग भी नहीं है, पर ये माइल्ड तो बिल्कुल भी नहीं है। तो हर एक वॉश के लिए, जैसे यहाँ पे लिखा है फ्रीक्वेंट वॉश के लिए, तो बिल्कुल भी नहीं है। तो I will not buy it, I will not suggest you to buy it. और ये इसका अभी तो यहाँ पे लिखा है कि फाइव नाइन्टी नाइन इसका एम आर पी है, पर आपको ये टू नाइन्टी नाइन में कहीं भी मिल जाएगा अमेज़ॉन में या नायका में। पर मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया ये प्रोडक्ट। कभी भी आप यूज़ करिए तो बहुत ही कम क्वांटिटी में यूज़ कीजिए, क्योंकि आप जब भी इसको ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करेंगे वैसे ये ड्राइड आउट करता है और भी ज़्यादा ड्राइड आउट कर देगा। और आपका अगर ड्राई स्कैल्प है और ड्राई हेयर है तो इसको आप स्किप ही कीजिए। और हाँ, इसका फ्रेगरेंस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, हालांकि ये फेड आउट हो जाता है, पर इसका काम जैसे मैं चाहती हूँ कि मेरे शैम्पू माइल्ड हो, मॉइस्चराइजिंग हो या फिर थोड़ा सा स्लिप रहे, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। और एक बात, आप अगर इसे यूज़ करना चाहते हैं तो पहले डिटैंगलिंग कर लें, क्योंकि इसको अप्लाई करने के बाद फिर कंडीशनर अप्लाई करके आप डिटैंगलिंग मत कीजिए। ये शैम्पू में बिल्कुल भी स्लिप नहीं है, ये अप्लाई करेंगी तो ड्राइड आउट भी हो जाएगा और टैंगल और भी बढ़ सकता है। तो मैं कहूँगी कि डिटैंगलिंग करने के बाद ही आप यूज़ कीजिए अगर आपके पास है तो। The next product is Curlvana curl shine gentle conditioner. ये nourishments for all curl types लिखा हुआ है यहाँ पे, पर मैं कहूँगी कि इसमें उतना अच्छे से मॉइस्चराइज करने की प्रॉपर्टीज़ है पर करता है नहीं। ये कंडीशनर में मीडियम स्लिप है, बहुत ज़्यादा अच्छा स्लिप है नहीं और ये बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज भी नहीं करता है। ये भी आपको अराउंड टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ मिल जाएगा, ये भी काफ़ी अफोर्डेबल है। बट टू नाइन्टी नाइन के अंदर और भी काफ़ी हेयर मास्क कंडीशनर है जो बहुत अच्छे से नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। और अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा टैंगल्ड है तो ये उसको सुलझा नहीं सकता है।
और हाँ, इसमें तो स्लिप नहीं है, मैंने आपको बोला है कि मीडियम स्लिप है, पर एक काम आप कर सकती है, इसको अप्लाई करने के बाद अच्छे से वाटर से इसको डाइल्यूट करके आप अप्लाई कीजिए, पूरा के पूरा बालों में डिस्ट्रीब्यूट कीजिए। फाइव मिनट्स तक इसको बालों में रखने के बाद आप बाल डिटेंगल कर पाएंगी। थोड़ा सा प्रोडक्ट लेके इसका कुछ काम नहीं हो पाएगा, आपको बहुत ज़्यादा क्वान्टिटी में यूज़ करना पड़ेगा। तो एक्चुअली में इसका कुछ फ़ायदा है मुझे नहीं लगता है। इसका फ्रेग्रेंस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, हालांकि ये भी लिंगर ऑन नहीं करता है। And the next product is Curlvana deep nourish double cream hair mask. इसके बारे में मैं क्या ही बोलूँ, ये बकवास प्रोडक्ट है, बिल्कुल ही बकवास प्रोडक्ट है for my hair type at least. इसमें ना है स्लिप, ना है मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ है, इसमें मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ मेंशनड है पर करता है नहीं कुछ। और मैं बहुत ही डिसअपॉइंट हूँ इस प्रोडक्ट को लेकर स्पेशली। इसका स्मेल इतना गंदा है और इसका स्मेल मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ, लिंगर ऑन नहीं करता है, पर जब भी अप्लाई करो इतना गंदा स्मेल है कि मैं तो सह नहीं सकती। जब भी मैं इसको अप्लाई करती हूँ बालों में, बाल बहुत मैट हो जाता है और मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है ऐसा। हालांकि हम हेयर मास्क लगाने के बाद हमको लगता है कि इस बहुत अच्छा स्लिप रहेगा, बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करेगा एंड ऑल, बट ये प्रोडक्ट कुछ भी नहीं करता है। मेरे बालों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं करता है, पर हाँ, बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स हैं जिनके बालों के लिए ये काम किया है। बहुतों ने बोला है कि जेल कंडीशनर से ज़्यादा अच्छा स्लिप इसमें है, मुझे नहीं लगा बिल्कुल भी, क्योंकि मेरे बालों पे ये काम नहीं किया है। तो it it's not for all hair types, but हाँ, कुछ बालों के लिए ये बहुत अच्छा काम किया है। तो ये मैं जब भी बालों पे लगाती थी बाल बहुत मैट हो जाते थे, कैसा एक मडी मडी सा फील आता था। नरिशमेंट तो छोड़ ही दो, स्लिप तो छोड़ ही दो। तो मैंने अपना ओपिनियन आपको बता दिया, पर आपको अगर लगता है कि आप ट्राई करना चाहती हो तो buy it on your own risk. मैं कुछ नहीं बोल सकती कि आपके बालों में ये कैसे काम करेगा, ये मेरे बालों पे काम नहीं किया, बट बहुतों के बालों पे बहुत अच्छा काम किया है। तो आप देख लो आपको खरीदना है या नहीं खरीदना है। अब आता है Curlvana moisture lock curl styling leave in cream. ये प्रोडक्ट आते ही मेरे फेस में स्माइल आ गया। आपने देखा, ये प्रोडक्ट मुझे बहुत पसंद है। ये बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग है, इसका कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक है, बट ये बहुत लाइट वेट है। तो वेवी फाइन थिन हेयर जिनके हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा काम करेगा। और आपको पता है ये लिव इन कंडीशनर कास्ट देता है, होल्ड देता है, डेफिनेशन भी देता है विदाउट अ जेल। बहुत अच्छा लिव इन कंडीशनर है। एट दिस प्राइस 299 में आपको ईजिली मिल जाएगा। मेरा डिस्काउंट कोड लगाओगे तो आप टू सेवेंटी, सेवेंटी फोर में मिल जाएगा आपको। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है ये। इसका भी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टू मीडियम फ्रेगरेंस है, but it doesn't linger on, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें स्लिप भी मीडियम है। नॉर्मली लिव इन क्रीम में स्लिप ना भी हो तो मुझे कोई इशू नहीं है, पर इसमें है थोड़ा सा स्लिप और आपको बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट अप्लाई करने की भी ज़रूरत नहीं होती। ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, ये इसमें बहुत अच्छा काम किया है Curlvana ने। ये प्रोडक्ट आपके बालों को बिल्कुल वे डाउन नहीं करेगा। यहाँ पे लिखा है नो रेसिड्यू सॉफ्ट होल्ड, हालांकि ये सॉफ्ट होल्ड नहीं, काफ़ी अच्छा होल्ड देता है। और हाँ, नो रेसिड्यू, कोई भी रेसिड्यू नहीं होता। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। मेरा one of the favourite leave in conditioner है ये।
और ह्यूमिडिटी में जो यहाँ पे ह्यूमिड एरियाज है बहुत अच्छा है। मानसून में तो बहुत अच्छा काम करता है। समर और मानसून दोनों में बहुत अच्छा काम करता है। विंटर में आपको थोड़ा सा ज़्यादा मॉइस्चर चाहिए तो मैं कहूँगी विंटर को छोड़ के आप यूज़ कर सकते हो, पर विंटर में भी अगर आप ह्यूमिड एरियाज़ में हो तो भी आप यूज़ कर सकते हो। And the next product is Curlvana curl defining styling gel. ये one of my favourite gel है। ये जेल बहुत ही अफोर्डेबल है, आपको वैसे ही सेम टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा और भी बहुत कम में भी मिल सकता है। नायका में अभी सेल चल रहा है, टू सेवेंटी फोर रुपीज़ में मिल जाएगा आपको, और आप मेरा कोड लगाओगे तब भी आपको मिल जाएगा टू सेवेंटी फोर रुपीज़ में। अमेजोन में भी मिल जाएगा। सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। यहाँ पे लिखा है फॉर गॉर्जियस होल्ड्स। येस, ये आपको हालांकि मुझे फोर टू फाइव डेज़ तक ये दे देता है, बहुत अच्छा होल्ड डेफिनेशन सब कुछ, पर आपको normally two to three days तक आप इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये medium to strong hold gel है। ये क्या नहीं देता है, ये आपको साइन देगा, कास्ट देगा, डेफिनेशन देगा, होल्ड देगा, सब कुछ देता है। ये product a must buy product है। इसका भी फ्रेग्रेंस थोड़ा सा ऑड है, स्ट्रॉन्ग टू मीडियम फ्रेग्रेंस है इसका भी। जो भी है लिंगर ऑन तो करता नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और हाँ, ये जेल आपके बालों को मॉइस्चराइज भी करता है। एक ही कॉन है इसका कि ये अप्लाई करने के बाद बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है बालों को ड्राई करने में। अगर आप डिफ्यूज़र यूज़ करते हो तो फिर भी ठीक है, पर एयर ड्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। पर अगर होल डेफिनेशन, कास्ट, साइन सब मिल रहा है तो क्या ही प्रॉब्लम है, है ना। और हाँ, डे टू या थ्री में आप जब रिफ्रेश करोगे ना, यहाँ पे एक बहुत अच्छा चीज़ होगा, आपको सिर्फ अप्लाई करना है थोड़ा सा वाटर और ये जेल रीएक्टिवेट हो जाता है खुद ब खुद। आपको कुछ भी नहीं करना, आपको जेल भी अप्लाई नहीं करना है। जो जेल आपने फर्स्ट डे पे अप्लाई किया था, आफ्टर टू टू थ्री days आप जब थोड़ा सा बालों में ऐसे करके बालों को थोड़ा सा भिगाओगे हाथों में, या फिर स्प्रे करके हाथों में पानी लेके या फिर स्प्रे करके, ये जेल रिएक्टिवेट हो जाता है। Curlvana के प्रोडक्ट्स में एक इशू मैंने देखा कि आप कोई भी कुछ भी अप्लाई करोगे, जैसे ये दो स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स आप अप्लाई करोगे तो ड्राई करने के वक्त ना जब आपके बाल भीगे रहेंगे, बालों में जब आप टच करेंगे ना आपको थोड़ा सा प्रोडक्टिव फील होगा, बट वो ड्राई होने के बाद ठीक हो जाता है। तो आप मत सोचिए कि आपके बाल बहुत ही ग्रीजी लगेंगे बाद में, या फिर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव, बहुत ही ज़्यादा डर्टी लग रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं होगा, बाद में वो ठीक हो जाएगा। ये जेल लगाने के टाइम पे ना एक ग्लूपी सा फीलिंग होता है और क्लम्प्स खुद ब खुद बनने लगते हैं, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा ये जेल। मैंने ये दो प्रोडक्ट्स अलग अलग प्रोडक्ट्स के साथ भी यूज़ किया है, जैसे leave in conditioner other gel के साथ यूज़ किया है, और ये वाला जेल मैंने other leave in conditioner curl cleanse के साथ यूज़ किया है। तो दोनों ही बहुत अच्छे से अदर्स प्रोडक्ट्स के साथ काम कर लेता है। अब आता है मेरा फाइनल वर्डिक्ट। जो ऑलरेडी खरीद चुके हैं उनके लिए मैंने बता दिया कि आप ऐसे ऐसे काम कर सकते हैं, जैसे क्लींस करना है, शैम्पू आप वीकली वंस यूज़ कीजिए, कंडीशनर यूज़ करना है तो पहले थोड़ा सा डिटेंगलिंग करके यूज़ कीजिए, और हेयर मास्क तो बिल्कुल मत यूज़ कीजिए, उसको फेंक ही दो अगर आपके बालों को शूट नहीं करता है। और लिव इन एंड जेल तो मुझे बहुत ही पसंद है। और जिन लोगों ने ख़रीदा नहीं है उनके लिए मैं बोलूँगी सिर्फ ये दो प्रोडक्ट लो, ये दो प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा है। ये दो प्रोडक्ट ख़रीदने से तुम्हारे पैसे भी बचेंगे, काम भी हो जाएगा और तुम्हें बहुत पसंद भी आएगा। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा। आपके दोस्तों, फैमिली, फ्रेंड्स में ये वीडियो शेयर कीजिए, कमेंट एंड लाइक करके बताइए कि आपको कैसा लगा। और ऐसे ही अदर अदर ब्रांड के प्रोडक्ट के भी रिव्यू चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, मैं वो भी आपके लिए लाऊंगी। और हाँ, इसके बाद नेक्स्ट वीक में जो वीडियो आएगा वो हेयर फॉल रिलेटेड होगा, एकदम ही मिस मत करना। जल्दी से सब्सक्राइब के बगल में जो बेल बटन है उसको प्रेस कर दो ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए, बिल्कुल ही ना मिस हो। आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब बटन भी प्रेस कर देना। Thank you so much for watching. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे। Bye bye.